Hello students, intelligent mathematics classes में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत। आज के वीडियो में हम Differentiation के बारे में बात करेंगे। इसका टोटल फार्मूला मैं आपको समझाऊंगा। इसे हिंदी में अवकलन कहते हैं। यह ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए बहुत ही खास टॉपिक माना जाता है। चलिए तो एक एक करके देखते हैं। फर्स्ट टॉपिक, यदि y बराबर f of x एक वास्तविक फलन हो यानी कि रियल फंक्शन हो, तब f dash x, जिसे आप dy बटा dx भी बोल सकेंगे, इसका डेफिनेशन है limit h tends to zero function of x plus h minus function of x divided by h। बशर्ते कि इस लिमिट का वैल्यू एग्जिस्ट करना चाहिए, इसका मान मिलना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, f dash x, y dash, d y बटा डी एक्स और वाई वन, ये चारों जो है एक ही चीज का नाम है, एक ही चीज को व्यक्त करता है, ठीक है। बट मैथमेटिक्स में dy बटा डी एक्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, but f dash x, y dash, d y बटा डी एक्स और वाई वन सबका वैल्यू सेम टू सेम है। इसे आप बोल सकते हैं y या एफ एक्स का अवकलज बोल सकते हैं। इसे अंग्रेजी मीडियम में आप derivative of f of x कहते हैं। याद रखेंगे स्टूडेंट्स, dy बटा डी एक्स को क्या कहते हैं? Derivative of f of x, यानी एफ एक्स का अवकलज कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है dy बटा डी एक्स को प्रथम कोटि का अवकलज के नाम से भी जाना जाता है। इसे अंग्रेजी में फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कहा जाता है। dy बटा डी एक्स को हिंदी में प्रथम कोटि का अवकलज कहते हैं, वहीं पे अंग्रेजी मीडियम में इसको फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव बोलते हैं। आगे देखते हैं, dy बटा डी एक्स को हम ऐसा भी बोलते हैं x के सापेक्ष y का अवकल गुणांक, अंग्रेजी में differential coefficient of y with respect to x। dy बटा d x is called differential coefficient of y with respect to x, यानी x के सापेक्ष y का अवकल गुणांक। चलिए तो आगे और भी फॉर्मूला है, अभी देखते हैं। अवकलन किसको बोलेंगे, Differentiation किसको बोलेंगे? किसी फलन का अवकलज ज्ञात करने की जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, उसी को अवकलन यानी कि Differentiation कहते हैं। अंग्रेजी में इसके लिए परिभाषा है the process of finding derivative of a function is called differentiation. The process of finding, find का मतलब ज्ञात करना, प्रोसेस का मतलब प्रक्रिया, वह प्रक्रिया जिसमें हम लोग फाइंड करते हैं क्या, डेरिवेटिव मतलब अवकलज, किसका, तो ऑफ ए फंक्शन, किसी फलन का, is called कहलाता है क्या, Differentiation. चलिए आगे बढ़ते हैं।
dy बटा dx को और भी नाम है भाई, differentiate y with respect to x। ऊपर जो d के साथ है उसका डिफरेंशिएट करते हैं और नीचे जो d के साथ है उसके रिस्पेक्ट में, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। x के सापेक्ष y का अवकलन करना, ठीक है, x के सापेक्ष y का अवकलन करना, यही होता है dy बटा dx का मतलब। नीचे वाले d के साथ में x है इसीलिए हम बोलते हैं x के सापेक्ष, और ऊपर वाले d के साथ y है तो हम y का अवकलन करते हैं किसके सापेक्ष, तो x के सापेक्ष, x के रिस्पेक्ट में। अब है हमारे पास अवकलन का मानक सूत्र। अवकलन का मानक सूत्र, मानक सूत्र कहने का मतलब हर जगह यूज होगा, हर एक्सरसाइज में यूज होगा, लाइफ में जब तक Differentiation पढ़ेंगे तब तक इसका इस्तेमाल होगा। इसीलिए अब जो हम बीस से पच्चीस फार्मूला आपको बताएंगे वह अवकलन का क्या है, मानक सूत्र है, स्टैंडर्ड फार्मूला है। तो देखते हैं स्टैंडर्ड फार्मूला ऑफ Differentiation. चलिए, पहला फार्मूला है d बटा d x sine x equal to cos x, यानी साइन x का जो डेरिवेटिव होता है x के रेस्पेक्ट में वह क्या होता है, cos x होता है। Second formula d upon d x cos x, ये होता है माइनस का साइन x, ठीक है, मतलब x के रेस्पेक्ट में cos x जो फंक्शन होता है उसका डेरिवेटिव माइनस में साइन x होता है। और तीसरा फार्मूला है d upon d x tan x equal to sec square x, यानी tan x का जो डेरिवेटिव होता है x के रेस्पेक्ट में वह क्या होता है, sec square x होता है। चलिए तो नेक्स्ट फार्मूला की ओर हम लोग बढ़ते हैं। फार्मूला नंबर चार, d upon d x cot x, ये होता है माइनस में कॉसेक स्क्वायर x। पांचवा फार्मूला d बटा d x sec x, sec x का derivative sec x into tan x, किसके रेस्पेक्ट में, तो x के रेस्पेक्ट में। इस बात को जरूर दिमाग में आप लोग रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है six, d upon d x cosec x minus में कॉसेक x into में कॉट x। एक बात गौर कीजिए कि जिस ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन का स्पेलिंग c से स्टार्ट होगा, c से स्टार्ट होगा, उसका जो डेरिवेटिव होगा वह माइनस लगा हुआ होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। यानी कॉसेक का, कॉट का और कॉस का जो Differentiation होगा वह निगेटिव होगा, माइनस में होगा, क्योंकि इसका स्पेलिंग सी से स्टार्ट होता है। ये सब ट्रिक भी बड़े काम का है। अब आइए सातवां नंबर सूत्र है d upon d x c बराबर जीरो, जहां वेयर सी बराबर क्या है, कांस्टेंट यानी अचर। अचर किसको बोलते हैं, कोई भी संख्या हो सकता है, सी का मान आपका चार हो सकता है, यानी चार का डेरिवेटिव पाँच होगा, सॉरी चार का डेरिवेटिव जीरो होगा, पाँच का डेरिवेटिव जीरो होगा, छः का डेरिवेटिव जीरो होगा। सी का मतलब कांस्टेंट कुछ भी हो सकता है, दुनिया में बहुत सा संख्या है, बहुत सा संख्या है। किसी भी नंबर का Differentiation करना होगा, दस का, बीस का, पचास का, चार का, पाँच का, छः का, तो आंसर कितना लिखोगे, जीरो। सिर्फ संख्या का Differentiation जीरो होता है। चलिए नेक्स्ट है आठ number formula, d upon d x constant गुना फंक्शन। कांस्टेंट गुना फंक्शन, जैसे कहने का मतलब हुआ कि आपसे कहा जाएगा कि d upon D x आठ एक्स क्यू, अब इसका मतलब आठ कांस्टेंट है, एक्स क्यू फंक्शन है, तो आप कांस्टेंट को बाहर निकाल लीजिएगा, यानी आठ को बाहर निकाल दीजिएगा और एफ एक्स का Differentiation कर दीजिएगा। तो एक्स क्यू का Differentiation करिएगा तो थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा, यानी आठ थ्री चौबीस एक्स स्क्वायर। इस तरह से इस फंक्शन, इस सूत्र का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है नाइन नंबर, अगर दो फंक्शन u तथा v आपस में जोड़ द्वारा या घटाव द्वारा संबंधित है, प्लस या माइनस द्वारा, तो दोनों फंक्शन का अलग अलग डेरिवेटिव लिया जाएगा, यानी कि डी यू बटा डी एक्स प्लस या माइनस डी वी बटा डी एक्स। जब दो फंक्शन आपस में प्लस या माइनस द्वारा रिलेटेड हो तो दोनों फंक्शन का सेपरेट सेपरेट हम लोग डेरिवेटिव ज्ञात करेंगे, डी यू बटा d x plus minus d v बटा डी एक्स। अगर प्लस होगा तो प्लस, अगर माइनस होगा तो माइनस। दोनों सूत्र एक साथ लिख दिया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट, बहुत बार यूज होगा ये आपका d बटा डी एक्स you भागा यानी डिवाइडेड बाय we। आप ऐसे भी लिख सकते हैं u बटा v, ऐसे भी लिख सकते हैं, या u भागा v, आप जैसे भी लिख लो भाई। इसके लिए फॉर्मूला है कि डिनोमिनेटर पहले लिखेंगे। देखिए v जो है ना डिनोमिनेटर है, बाटा के नीचे है, तो v क्या है बच्चों, डिनोमिनेटर है, तो डिनोमिनेटर को लिखा जाएगा इनटू न्यूमरेटर का डेरिवेटिव हम लोग ज्ञात करेंगे एंड माइनस का चिन्ह देंगे और न्यूमरेटर को लिखेंगे यानी अंश को लिखेंगे और हर का डेरिवेटिव लेंगे और टोटल के बटा में भी का स्क्वायर। फिर से सुन लीजिएगा, पहले किसको लिखेंगे, भी को। भी क्या है, डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर मतलब हर, ठीक है। हर को लिख के अंश का Differentiation करिए, माइनस अंश को लिखकर हर का Differentiation करिए और टोटल के बटा में भी का स्क्वायर कर दीजिए। इस तरह से आपका दसवां नंबर फार्मूला समाप्त हुआ। देखते हैं नेक्स्ट फार्मूला नंबर ग्यारह, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, एकदम इंपॉर्टेंट है भाई, Differentiation में सबसे ज्यादा यूज होगा, लोगैरिथमिक Differentiation में इसका सबसे ज्यादा प्रयोग होता है। D upon d x u into v, जब दो फंक्शन आपका u into we के फॉर्म में हो, u into we के रूप में हो और तब उसका डेरिवेटिव ज्ञात करना हो तो आप क्या करेंगे, v को लिखेंगे as it is into u का डेरिवेटिव लेंगे प्लस u को एज it is v का डेरिवेटिव लेंगे। मतलब दूसरे फंक्शन को लिखेंगे और पहले का डेरिवेटिव लेंगे, इंटू रहेगा बीच में, प्लस पहले फंक्शन को लिख देंगे, इंटू देकर दूसरे वाले फंक्शन का डेरिवेटिव लेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला याद रखेंगे। नेक्स्ट है e to the power x का x के रेस्पेक्ट में e to the power x, same to same रह जाएगा, जैसा क्वेश्चन वैसा answer. E to the power x का derivative e to the power x।
And d बटा d x a to the power x बराबर a to the power x into log e a, ठीक है। जैसे इस पे आपको क्वेश्चन ऐसा दे देगा ऑब्जेक्टिव में कि d upon D x दो का पावर x, तो कैसे जवाब देंगे। अब देखिए यहाँ a के जगह कौन आया, दो, तो इस फॉर्मूला में a के जगह दो बैठा दीजिए, बा, बाद बाकी कहानी खत्म। तो लिख दीजिए दो का power x into log e two, बस यही आपका करेक्ट आंसर है। ऑब्जेक्टिव प्रश्न बार बार पूछ ही देता है इस फॉर्मूला पर, तो इसको ध्यान में रखा करेंगे। चौदह नंबर फॉर्मूला है d upon d x log x, इसका जवाब है एक बटा एक्स। ध्यान रहे x is greater than zero, मतलब x कोई भी पॉजिटिव रियल नंबर है इस फॉर्मूला में, निगेटिव के लिए नहीं है, ठीक है। उसके बाद पंद्रह नंबर फॉर्मूला है d upon d x log a x। देखिए यहाँ पर ई बेस है, यहाँ पर ए बेस है, तो इसके लिए भी ध्यान रखिएगा, कई एक बार बच्चे फंस जाते हैं। आपका बेस अगर कुछ ना लिखा हुआ हो तब ई समझना है, ठीक है। अगर कुछ भी बेस ना लिखा हो तो आपको ई समझ कर चलना है, और नहीं तो बेस लिखा हुआ रहेगा, ई भी हो सकता है, ए भी हो सकता है। तो ई के लिए एक बटा एक्स और ए के लिए लॉग ए ई बटा एक्स, ऐसा फॉर्मूला है। तो इसमें कई एक बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ध्यान रखा करिएगा। ये चौदह नंबर और पंद्रह नंबर फार्मूला को आप अच्छा से याद रखिएगा कि लॉग एक्स यहाँ भी है, लॉग एक्स यहाँ भी है, बट यहाँ बेस ई है और यहाँ बेस ए है, तो ध्यान देना है कि कौन सा बेस है, नहीं तो गड़बड़ सड़बड़ हो जाएगा। आप ई बेस वाला पढ़ के जाइएगा, एग्जाम में ए बेस वाला आ जाएगा, आप एक बटा एक्स में टिक मार दीजिएगा, एक नंबर खो दीजिएगा। तो ध्यान रखेंगे प्यारे बच्चों, ऐसा गलती आपको एग्जाम में नहीं करना है। उसके बाद है सोलह number d upon d x sine inverse x, इसके लिए फॉर्मूला है एक बटा under root one minus x square. अगला फॉर्मूला है सत्रह number d upon d x cos inverse x बराबर माइनस एक बटा under root one minus x square. देखिए यहाँ भी कॉस इनवर्स एक्स का स्पेलिंग सी से चालू हुआ है, तो इसका भी आंसर निगेटिव ही होगा। चलिए तो नेक्स्ट फार्मूला की तरफ चलते हैं हम लोग। फार्मूला नंबर अठारह d upon d x tan inverse x बराबर एक बटा one plus x square. Next d upon d x cot inverse x बराबर माइनस एक बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर। देखिए कॉट इनवर्स एक्स में भी सी से स्पेलिंग शुरू हो रहा है, इसीलिए इसका भी डिफरेंशिएशन माइनस में होगा। ध्यान रखिएगा, जिसका स्पेलिंग सी से उसका आंसर माइनस में, सिर्फ ट्रिगोनोमेट्री के लिए। चलिए आगे बात करते हैं sec inverse x. Sec inverse x का जो डेरिवेटिव होगा वह एक बटा x into under root x square minus one. इन सारे फार्मूला को आपने इलेवेंथ में अगर पढ़ा होगा तो प्रूफ करके पढ़ा होगा, अभी बारह क्लास में तो डायरेक्ट याद करना है और क्वेश्चन बनाना है। चलिए इक्कीस नंबर में d upon d x cosec inverse x बराबर माइनस एक बटा X into under root x square minus one. यहाँ भी सी से स्पेलिंग है, यहाँ भी माइनस लगा हुआ है, ध्यान रखेंगे। बाईस नंबर फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज होता है, d upon d x, x का पावर n, पहले पावर लिखिए, इंटू दीजिए, बेस लिखिए, अब बेस पर पावर में से एक घटा दीजिए, यानी n है तो n minus one. जैसे कहने का मतलब ये कि अगर आपसे पूछ दिया जाए कि d बटा डी एक्स, एक्स का पावर पाँच, तो n के जगह पाँच है तो इसका जवाब हो जाएगा पाँच गुना x का पावर चार, यही इसका डेरिवेटिव हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, ये सब ऑब्जेक्टिव में कई एक बार पूछता है। उसके बाद x का x के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव वन होगा। चौबीस number formula d upon d x under root x एक बटा टू रूट एक्स एंड पच्चीस नंबर फार्मूला है आपका d upon D x एक बटा एक्स, इसके लिए रिजल्ट है माइनस में एक बटा एक्स स्क्वायर। ये पच्चीस का पच्चीस फार्मूला अगर आप अच्छे से याद कर लेते हैं तो आपको मैं आशा करता हूं कहीं भी differentiation में कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और जब तक इसको दिमाग में आप लोग नहीं रखा करिएगा तब तक आपको मैथमेटिक्स में खासा प्रॉब्लम होने जा रहा है। इसीलिए थोड़ा सा वीडियो को दो बार तीन बार प्ले करके आप देखिए, देखते देखते आपको सारा का सारा फार्मूला याद हो जाएगा। उसके बाद जब क्वेश्चन बनाने लगेंगे तो अब तो बिल्कुल कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा और फार्मूला कभी भूलेंगे भी नहीं। चलिए तो और एक इंपॉर्टेंट स्पेशल नोट है differentiation के बारे में, तो अब बताएंगे डिफरेंशिएबिलिटी क्या होता है। चलिए तो देख लेते हैं। अवकलनीयता यानी डिफरेंशिएबिलिटी, what is differentiability, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों के लिए, क्योंकि इसके अंतर्गत आप सीखेंगे कि किस फंक्शन का हम differentiation कर सकते हैं और किसका differentiation नहीं कर सकते हैं। यही चीज़ पढ़ाया जाता है अवकलनीयता के अंतर्गत। डिफरेंशिएबिलिटी के अंतर्गत स्टूडेंट्स को यही बताया जाता है कि आप किस तरह के फंक्शन को डिफरेंशिएट कर सकते हैं और किसका differentiation आप नहीं कर सकते हैं। आइए तो इस पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं। मान लीजिए y बराबर f of x कोई फंक्शन है जिसका कि ये ग्राफ दिया गया है, इसके डोमेन में एक पॉइंट है x equal to a। अब इसके इर्द गिर्द मतलब आगे पीछे एक एक पॉइंट लेते हैं, इसके राइट में एक पॉइंट लेते हैं जो a से बड़ा होगा a plus H, और a के लेफ्ट में एक पॉइंट लेते हैं जो a से छोटा होगा, उसको हम a minus H से डिनोट करते हैं। यहाँ पर h जो है वह बहुत स्मॉल है बट पॉजिटिव है। H का जो वैल्यू है वो आप जितना सोच सकते हैं उतना छोटा से छोटा वैल्यू सोच लीजिए, ठीक है, लेकिन पॉजिटिव, निगेटिव नहीं, ठीक है। चलिए अब कहता है एक फलन y बराबर f of x बिंदु x बराबर a पर अवकलनीय यानी कि डिफरेंशिएबल कहलाता है यदि L f dash a बराबर r f dash a। कहिएगा sir L f dash a क्या होता है? Left hand derivative at point A, इसको बोलेंगे right hand derivative at point A, ठीक है। यदि पॉइंट ए पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव का वैल्यू सेम आएगा, ऐसे फंक्शन को हम डिफरेंशिएबल कहेंगे, मतलब उसका dy बटा dx calculate कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, ऐसे फलन अवकलनीय माना जाता है। अवकलनीय मतलब जिसका dy बटा dx calculate हो सके। चलिए तो अब कैसे चेक करेंगे, एल एफ डैश ए निकालने के लिए फॉर्मूला है limit h tends to zero function of a minus h minus function of a बटा माइनस एच, पूरे का वैल्यू कैलकुलेट करना पड़ेगा। फिर limit h tends to zero function of a plus h minus function of a बटा प्लस में एच, इन दोनों का वैल्यू आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। यदि दोनों सेम आया तो आप बोलेंगे यस फंक्शन is differentiable, अगर आपका दोनों सेम नहीं आएगा तब फिर बोलना होगा not differentiable. तो ये था श्रीकांत सर के तरफ से ट्वेल्व के बच्चों के लिए एक बहुत बड़ा गिफ्ट। तो चलिए आपसे उम्मीद करेंगे कि आप इस वीडियो को अंत तक देखे हैं और आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो आप निश्चित रूप से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किए हैं तो, और वीडियो देखने के बाद ज़रूर लाइक ठोकिए भाई, और कोई भी दिक्कत होती है तो कमेंट सेक्शन में आप जाइए और कुछ प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। तो इस वीडियो में इतना ही। आपको किस तरह का वीडियो देखना अच्छा लगता है ये सब चीज़ आप कमेंट के ज़रिए बताइए ताकि हमें भी पता चले और हम आपकी सेवा करते रहे। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। आप लोग अच्छे से वीडियो को देखिए और इसका लाभ उठाइए। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watching.